Hello friends, welcome you all in Jarvis Campus. आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि हमने यहाँ पे डिफरेंट टाइप ऑफ मोशन पढ़ लिए, जैसे कि एक्सेलरेटेड मोशन, जिसमें भी हमने uniform and non uniform motion पढ़ा। साथ ही साथ यहाँ पे हमने distance versus time and velocity versus time का यहाँ पे ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन भी देख लिया। अभी ये जो मोशन है उसके लिए जैसे यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि एक्सेलरेट होता है मोशन और टाइम्स प्लस मिलता है। टाइम्स प्लस एक कोई भी ऑब्जेक्ट है वो कुछ डिस्टेंस कवर करता है इन फिक्स टाइम इंटरवल। तो ये सब जो है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हम जियो उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे Graphical Method से मोशन के इक्वेशन बना सकते हैं। मोशन के इक्वेशन, यस, यहाँ पे हमें थ्री Equation of Motion दिए गए हैं, कुछ यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे। यहाँ पे ये जो v है, ये v है डिनोट करता है इनिशियल वेलोसिटी को। यहाँ पे ये जो u है वो क्या यहाँ पे डिनोट करता है, इनिशियल वेलोसिटी को यहाँ पे डिनोट करता है। साथ ही साथ यहाँ पे ये जो a है वो एक्सेलरेशन को डिनोट करता है। ये जो v हमें यहाँ पे दिख रहा है वो final velocity in time t यहाँ पे डिनोट करता है। और ये जो s है वो क्या यहाँ पे डिनोट करता है कि distance cover by the object in time t, यानी कि कोई ऑब्जेक्ट है वो कितना डिस्टेंस कवर कर रहा है वो s से यहाँ पे हम डिनोट करते हैं। यहाँ पे तीनों अगर इक्वेशन को ध्यान से देखें तो ये जो फर्स्ट इक्वेशन है वो वेलोसिटी एंड टाइम को रिलेट करता है। सेकंड इक्वेशन जो है वो डिस्टेंस एंड टाइम को रिलेट करता है। डिस्टेंस एंड टाइम यानी कि पोजीशन एंड टाइम को यहाँ पे ये रिलेट करता है। And the third equation is represent the first and second equation, यानी कि वेलोसिटी एंड पोजीशन के जो भी रिलेशन है उसको यहाँ पे थर्ड इक्वेशन जो है वो रिलेट करता है। और ये जो थर्ड इक्वेशन है वो आता भी फर्स्ट एंड सेकंड के अकॉर्डिंग ही है। जैसे कि यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन है उसमें से अगर हम यहाँ पे टाइम जो टी है इसको अगर एलिमिनेट करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, थर्ड इक्वेशन मिल जाएगा। अभी आप सोचोगे सर आपने तो बोल दिया कि ये तीन इक्वेशन मोशन ऑफ इक्वेशन है और फर्स्ट और सेकंड को अंदर से टी को एलिमिनेट करेंगे तो हमें थर्ड इक्वेशन मिल जाएगा। आप बोलोगे कि सर ऐसा कैसे हो सकता है, और अगर हो सकता है तो कैसे हुआ और कैसे ये दो और या फिर तीन इक्वेशन जो है वो आए। कंफ्यूजन हो रहा है ना, कोई बात नहीं, जुड़े रहे हमारे साथ। हम हमारी नेक्स्ट वीडियो में यही तीनों इक्वेशन कैसे हमने डिराइव किए हैं विद the Graphical Method, ये हम सीखने वाले हैं। Till then thank you.